So hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम फिजिकल CHEMISTRY स्टार्ट करने वाले हैं और जिसका फोर्थ यूनिट का जो है केमिकल डायनेमिक्स सेकंड है ना, सरगुजा यूनिवर्सिटी का। तो यहाँ पे हमने एक मेथड बस पहले वीडियो डाला है, वो flow method, general feature of fast reaction. तो general feature of fast reaction में ही दूसरा जो मेथड आता है वो relaxation method होता है, ठीक है, relaxation method है। तो fast reaction की kinetics को स्टडी करने के लिए बहुत मेथड दिए गए हैं, जिनमें से एक जो है relaxation method है और काफ़ी इंपॉर्टेंट मेथड है, ठीक है। तो ये मेथड हम यहाँ पे डिटेल से देखने वाले हैं और एग्जैक्टली देखने वाले हैं जितना आपको एग्जाम में लिखना है, ठीक है। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। मैं नोटिस कर रहा हूँ कि सब आधा अधूरा देखते हैं, है ना, तो आधा अधूरा देखने से काम नहीं चलने वाला है, केवल नोट्स को उतार लेने से काम नहीं चलने वाला है, समझना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो लास्ट तक बने रहिए। रिलैक्सेशन का मतलब क्या होता है ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। रिलैक्सेशन का मतलब यहाँ यह है कि कोई fast reaction यदि इक्विलिब्रियम पॉइंट पे है, इक्विलिब्रियम पॉइंट मतलब क्या, ए रिएक्शन करके बी बनाया, बी रिएक्शन करके ए बना रहा है, मतलब ये बैकवर्ड रिएक्शन और फॉरवर्ड रिएक्शन दोनों एक साथ हो रहे हैं। तो यहाँ पे ऐड कर लेना थोड़ा सा कि रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन और rate of backward, backward reaction is equal to क्या होगा, इक्वल टू होगा, ठीक है। दोनों क्या होगा, इक्वल टू होगा, मतलब rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction. अच्छा मैंने लिखा है यहाँ पे, इस कंडीशन को ही क्या कहते हैं, रिलैक्सेशन पॉइंट कहा जाता है, ठीक है, माना जाता है नहीं कहा जाता है, है ना। चलो कोई बात नहीं। अब आगे इस प्रकार के fast reaction की kinetics को स्टडी करने के लिए रिएक्शन के कुछ वेरिएबल्स में चेंजेस करते हैं, जैसे टेम्परेचर, प्रेशर या इलेक्ट्रिक फील्ड इत्यादि। तब क्या होगा, देखो यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि यदि हम इस, अ, रिएक्शन इक्विलिब्रियम में टेम्परेचर चेंज कर देंगे तो टेम्परेचर चेंज कर जाएँगे तो हो जाए, हो सकता है ए जो है कुछ ज़्यादा रिएक्ट करने लगेंगे, तो बी की मात्रा, मतलब ये जो इक्विलिब्रियम है वो क्या हो जाएगा, एक अलग दिशा में शिफ्ट हो जाएगा, है ना, अलग दिशा में शिफ्ट हो जाएगा, अलग टेम्परेचर पे इसका इक्विलिब्रियम पॉइंट अलग होगा। इस इक्विलिब्रियम में टेम्परेचर फिक्स है, प्रेशर फिक्स है, ठीक है, पोलराइजेशन भी फिक्स है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी फिक्स है, लेकिन अगर इन तीनों में अगर में से किसी एक में चेंज करते हैं तो इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाएगा और वो जल्दी से जल्दी फिर से इक्विलिब्रियम को प्राप्त करना चाहेगा, ठीक है। तो हमको क्या करना है, उसको डिस्टर्ब ही करना है, ताकि चूँकि fast reaction जो है उसका kinetics को हम नॉर्मल मेथड से स्टडी नहीं कर सकते, है ना, नॉर्मल मेथड से स्टडी नहीं कर सकते, उसके लिए हमको स्पेसिफिक इसी टाइप का मतलब तिकड़म भिड़ाना पड़ेगा जिससे हम इसको स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। अतः इस प्रकार के रेट रिएक्शन को, रिएक्शन को जो इक्विलिब्रियम है उसको डिस्प्लेसमेंट के रिएक्शन का जो रेट होता है वो इक्विलिब्रियम के डिस्प्लेसमेंट के प्रोपोर्शनल होता है। इक्विलिब्रियम कितना डिस्टर्ब हुआ है ना, रेट ऑफ रिएक्शन उस पर डिपेंड करता है। तो टेम्परेचर जंप है, प्रेशर जंप है और इलेक्ट्रिक जंप मेथड है। तो ये तीनों मेथड को थोड़ा-थोड़ा हम देख लेते हैं, ठीक है। फर्स्ट है टेम्परेचर जंप। टेम्परेचर जंप इस मेथड में बहुत ही कम समय के लिए टेम्परेचर अप्लाई कर केमिकल इक्विलिब्रियम को शिफ्ट किया जाता है, केमिकल इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब किया जाता है। जब रिएक्शन का पोटेंशियल कंडक्टेंस या कलर, मतलब ये जो फिजिकल प्रॉपर्टी है फिक्स हो जाए, तब रिलैक्सेशन पॉइंट पुनः आ जाता है, है ना। जैसे हम टेम्परेचर डाल दिए तो उसमें क्या हो गया, इक्विलिब्रियम पॉइंट चेंज हो गया। अब क्या होगा, वो फिर से अपना पोटेंशियल कंडक्टेंस या कलर को, आ, इस तरह की फिजिकल प्रॉपर्टी को फिक्स करना चाहेगा ताकि वो रिलैक्सेशन पॉइंट में आ जाए, है ना। इससे इक्विलिब्रियम शिफ्ट का जो टाइम होगा, शिफ्ट को डिटरमाइन कर लिया जाता है या फिर टाइम को डिटरमाइन कर लिया जाता है। ये आपका मिली सेकेंड माइक्रो सेकेंड में भी हो सकता है, है ना, मिली सेकेंड माइक्रो सेकेंड में भी हो सकता है। तो इसको स्टडी करने के लिए कैसे करेंगे भाई, हमको कहीं ना कहीं स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड यूज़ करना पड़ेगा, है ना, स्पेक्ट्रो ओसिलोग्राफ यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि इतना कम समय को नाप पाना, देख के नाप पाना इम्पॉसिबल है। तो इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि रिएक्शन एंथैल्पी में चेंज होगी। रिएक्शन एंथैल्पी क्या होगा, del L N R upon del T is equal to हो जाएगा del H zero R T square. Del H यहाँ पे क्या है, एंथैल्पी में चेंज। तो ये किसी फिक्स टाइम पे रेट ऑफ रिएक्शन में होने वाला चेंजेस क्या होगा, del H square, del H naught यहाँ लिख दिया हूँ, ये एंथैल्पी चेंज को दिखा रहा है एक्चुअली, ठीक है। Change in enthalpy R T square के बराबर होगा, ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। इसका डेरिवेशन भी है पर बहुत लंबा हो जाएगा, मैं यहाँ डेरिवेशन समझाने नहीं आया हूँ। यहाँ पे आपको केवल टेम्परेचर जंप समझाना है, जो कि टेम्परेचर डालने पे इक्विलिब्रियम पॉइंट जो है शिफ्ट हो जाता है, उससे क्या परिवर्तन होता है, तो उससे परिवर्तन होता है एंथैल्पी का, ठीक है। तो इस प्रकार के रिएक्शन का जो बेस्ट एग्जांपल है, जैसे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में क्या होता है, एसिड बेस रिएक्शन कराते हैं तो एसिड बेस क्या हो जाता है, न्यूट्रल हो जाता है, ठीक है। जैसे H plus और ओ एच, एच प्लस क्या होता है, ऐसा कोई कंपाउंड जो H प्लस दे एसिड होगा, ऐसा कोई कंपाउंड जो ओ एच माइनस दे बेस होगा। रिएक्शन करवा दिया, एच टू ओ बन गया फाइनली, तो यही ना बनेगा एच और ओ एच के साथ। ये एक तरह से फास्ट रिएक्शन है। ओवरऑल ये क्या कहा जा सकता है कि टेम्परेचर चेंज करने पर रिएक्टेंट का इक्विलिब्रियम स्टेट चेंज होकर न्यू स्टेट इक्विलिब्रियम पर शिफ्ट हो जाता है। यही प्रोसेस रिलैक्सेशन जंप कहलाता है। ये ओवरऑल कंक्लूजन हम यही निकाले हैं कि टेम्परेचर चेंज करने पर रिएक्टेंट का इक्विलिब्रियम स्टेट जो है शिफ्ट हो जाता है।
उसके बाद शिफ्ट होने के बाद क्या होता है, न्यू स्टेट इक्विलिब्रियम पर आ जाता है वो, ठीक है। तो यही जो शिफ्ट होता है इसी को हम क्या कहते हैं, रिलैक्सेशन जंप कहते हैं, ठीक है, रिलैक्सेशन जंप विथ टी। अब सेकंड देखेंगे ये प्रेशर जंप, ये भी सेम चीज़ है, बस यहाँ पे आपको क्या कराना है, प्रेशर पे चेंजेस कराना है। जिस प्रकार टेम्परेचर चेंज करने पर इक्विलिब्रियम जो था वो शिफ्ट हो रहा था, ठीक वैसे ही प्रेशर चेंज करने पर भी इक्विलिब्रियम क्या हो जाता है, शिफ्ट हो जाता है। अब इसको फास्ट रिएक्शन की kinetics को स्टडी, इसी इससे फास्ट रिएक्शन की kinetics को सेम उसी टाइप से स्टडी किया जा सकता है। तो ये फॉर्मूला बन जाएगा del L N del P. यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, प्रेशर जंप करवा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे डेल भी क्या है, potential difference, change in potential difference R T, ठीक है। जैसे इसका एग्जाम्पल हो गया फेरिक आयन का वेरियस एनायन के साथ में आयनिक कॉम्प्लेक्स बनाना या कोऑर्डिनेट कॉम्प्लेक्स बनाना, ये क्या होगा, प्रेशर जंप का से स्टडी करने वाला रिएक्शन है। फेरिक आयन का एनायन के साथ में फेरिक कॉम्प्लेक्स बनाना। अच्छा हाँ, टेम्परेचर जंप का जो आ, क्या बोलते हैं इंस्ट्रूमेंटेशन था वो मैं वहाँ नहीं बता पाया, जगह नहीं था, तो यहाँ मैंने बनाया है, ठीक है। इसको आप टेम्परेचर जंप के बाद बताना, उसके बाद प्रेशर जंप, ठीक है। यहाँ क्या होता है, हाई वोल्टेज पावर जनरेट करने के लिए एक जनरेटर होता है, ठीक है, जिसको हमको भेजना होता है यहाँ पे सेल में, ठीक है। ये सेल में क्या भरा होगा, सैंपल। और यहाँ से हम एक मोनोक्रोमेटर लाइट सोर्स अप्लाई करते हैं, जिसमें से स्लिट से होते हुए एक लाइट बीम जो है इस सैंपल से पास होता है। देखो सैंपल में तुरंत फास्ट रिएक्शन होगा, उस फास्ट रिएक्शन को हमको तुरंत ही हमको फोटोमेट्रिक ट्यूब में एक्सेप्ट करके इसको रीड करना पड़ता है। रीड करने के लिए यहाँ पे ऑसिलोस्कोपी यूज करते हैं, मतलब जो हल्का फुल्का चेंजेस होगा उसको क्या करेगा, ये फोटोमेट्रिक ट्यूब में जो इंस्ट्रूमेंट लगा होगा वो चेक कर लेगा और यहाँ पे तुलना करके यहाँ क्या देगा, ग्राफ दे देगा, ठीक है। ये ऑसिलोमेट्री जो ऑसिलेट करता है तो ये क्या बना देगा, आपका कर्व बना देगा। Ten degree Celsius in micro second. देखो यहाँ पे जो टेम्परेचर बढ़ाते हैं हम वो कितना बढ़ाते हैं, ten degree Celsius in micro second, एकदम तुरंत सा, है ना। माइक्रो सेकेंड मतलब समझ रहे हो, सेकेंड का भी माइक्रो भाग, ठीक है। ये उसका इंस्ट्रूमेंटेशन हो गया, इंस्ट्रूमेंटेशन या क्या बोल सकते हैं, फ्लो चार्ट हो गया, कैसे इसमें काम होता है, ठीक है। अगला आता है इलेक्ट्रिक फील्ड जंप, है ना। मान के चलो हमारे पास कोई रिएक्टेंट ऐसा है जो क्या हो, पोलर हो, ठीक है, पोलर हो, तो उसको स्टडी करने के लिए क्या करते हैं हम, इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं, इंस्ट्रूमेंट सैंपल में, तो उससे क्या होगा, उसका इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। जैसे डाइमराइजेशन रिएक्शन बहुत फास्ट होता है, है ना, कार्बोक्सिलिक एसिड का, कार्बोक्सिलिक एसिड कोई सा भी हो सकता है, सी ओ ओ एच, सी ओ ओ एच ये क्या है, एक, एक मॉलिक्यूल है, और सी ओ ओ एच ये एक मॉलिक्यूल है। क्या करते हैं, आपस में डाइमराइज होके रहना पसंद करते हैं, ठीक है। अब वो भी इसको हम ऐसे सॉल्वेंट में लेते हैं जो नॉन पोलर हो, जो इससे रिएक्ट ना करे, है ना, इससे जो रिएक्ट ना करे ऐसे सॉल्वेंट में इसको ले लेते हैं। इस कंडीशन में क्या होगा, ये क्या करेगा, रिएक्शन करने लगेगा। अब इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से क्या करने लगेगा, जुड़ने लगेगा। तो इसका भी इक्विलिब्रियम पोजीशन क्या हो जाएगा, एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट हो जाएगा किसी फिक्स टाइम पे। ये क्या होगा, माइक्रो सेकेंड में होगा। जैसे हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किए, बॉन्ड ब्रेक हुआ, जैसे हटाया तुरंत क्या करने लगा ये, मतलब हटाए भी नहीं है और ये ज्वाइन करने लगा, समझ लो, है ना। जैसे अप्लाई किया वैसे ही ब्रेक हुआ और ज्वाइन करने लगा। तो उसको भी हम क्या करते हैं, स्पेसिफिक मेथड से, स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड से डिटेक्ट कर लेते हैं। उपरोक्त सभी टाइप के relaxation method की इक्विलिब्रियम शिफ्ट को एब्जॉर्ब करने के लिए जनरली स्पेक्ट्रोस्कोपिक और फ्लोरोसेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी को यूज़ करते हैं, क्योंकि ये बहुत फास्ट होते हैं और ये रैपिड चेंज को डिटेक्ट कर पाते हैं। ये तो था आपका, अ, शिफ्ट मेथड। कौन सा शिफ्ट मेथड है, relaxation method, ठीक है। तो चैनल में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी समझ में आया होगा, पसंद आया होगा, तो प्लीज़ जो है इसको लाइक कर दीजिए वीडियो को, और, अ, जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you, ठीक है।